दोस्तों, एक Indian Company दुनिया के टॉप टेन स्मार्टफ़ोन मेकर में से बन गई थी। वो थी micromax. दुनिया के टॉप टेन में भी आती थी, इंडिया की No.1 कंपनी आती थी। लेकिन फिर पता है क्या हुआ? देखो, ये कंपनी क्या करती थी कि बाहर से फ़ोन को ला ला के अपना लोगो लगा के इंडिया में बेचा करती थी। एक जमाने तक ये स्ट्रेटेजी बहुत अच्छे तरीके से चल रही थी, रीब्रांडिंग वाला स्टेप बहुत तेज़ी से इवॉल्व हो रहा था। लेकिन फिर बाकी सारी कंपनीज़ की भी नज़र पड़ी और उन्होंने अपने इंडिया में पैर जमाना शुरू कर दिया। Xiaomi, Vivo, Oppo, Samsung जैसी कंपनी ने भी काफ़ी ज़्यादा इन्वॉल्वमेंट करना शुरू कर दिया। और इन कंपनीज़ के साथ खास बात यह थी कि ये कंपनियाँ आर एन डी पे फोकस करती थी और ये देखती थी कि इंडियन कस्टमर को किस टाइप का फ़ोन चाहिए, किस प्राइस पॉइंट पे चाहिए और वो चीज़ वहाँ डेवलप करो। जबकि micromax के साथ कमी ये रहेगी कि शुरुआत में आर एन डी और मैन्युफैक्चरिंग पे उन्होंने इतना ज़्यादा फोकस नहीं किया। इस तेज़ी से यहाँ पे मार्केट शेयर भी लूज करते चले गए और micromax देखा तो इंडिया से कंप्लीटली बाहर हो गया। इन सीरीज़ के साथ कुछ कमबैक करने की उन्होंने यहाँ पे कोशिश करी थी, लेकिन फिर भी ये जो मौका है ना, ये लोग अभी भी गंवा दिया उन्होंने अपने हाथ से। क्या लगता है आप लोग, क्या micromax जैसी कंपनी कभी इंडिया में वापस अपना कमबैक कर पाएगी?